हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? देखिए, हमने एक सीरीज़ चालू की थी मनोविज्ञान की, साइकोलॉजी, जो कि c-TET, UPTET और सुपर टेट के लिए अत्यंत आवश्यक सब्जेक्ट है। बिहार में जो डीएलएड कर रहे हैं या फिर यूपी में डीएलएड कर रहे हैं, उनके लिए भी इतना ही आवश्यक है जितना ये c-TET और UPTET के लिए आवश्यक है। देखिए, आज हमने इसका बुद्धि जो चैप्टर है उसका पहले हमने बना दिया था एक वीडियो, जिसको आपको देख लेना है। उसमें परिभाषाएं, उसका अर्थ, यानी बुद्धि का अर्थ और उसकी परिभाषाएं दी हुई हैं। आज हम पढ़ेंगे बुद्धि के सिद्धांत, कॉन्सेप्ट्स ऑफ इंटेलिजेंसी। देखिए, बुद्धि के सिद्धांतों में कई सारे सिद्धांत हैं। वैसे मुख्य रूप से हम केवल इसके आठ और नौ नौ सिद्धांत पढ़ेंगे, जिसमें आपका पहला सिद्धांत है एक तत्व यानी एकारक सिद्धांत, एक कारक सिद्धांत, एक कारक सिद्धांत, फिर द्विकारक सिद्धांत है और तीसरा है त्रिकारक सिद्धांत। इसमें क्वेश्चन आपको डायरेक्ट पूछता है, एक कारक सिद्धांत आपको किसने दिया। तो देखिए, बारी बारी से इन्हें पढ़ लेते हैं सभी को। जिसको डिटेल में पढ़ने की जरूरत है उसको डिटेल में पढ़ाऊंगा और जिसको शॉर्ट में पढ़ने की जरूरत है उसको शॉर्ट में पढ़ाऊंगा। देखिए, पहला है हमारा एक कारक सिद्धांत। एक कारक सिद्धांत को हम एक तत्व सिद्धांत या इकाई सिद्धांत भी कहते हैं। एक कारक सिद्धांत यानी एक कारक का सिद्धांत जिसमें केवल एक फैक्टर हो, और एक तत्व का सिद्धांत जिसमें कोई एक तत्व हो। इकाई सिद्धांत वही है जिसमें एक की व्याख्या हो। देखो, ये एक सिद्धांत दिया किसने था? एक कारक सिद्धांत आपको अल्फ्रेड बिने ने दिया था, जो कि फ्रांस के वैज्ञानिक थे। अल्फ्रेड बिने कहाँ के थे? फ्रांस के थे। अगर आपसे क्वेश्चन आता है एक कारक सिद्धांत या एक तत्व सिद्धांत किसने दिया, तो अल्फ्रेड बिने ने दिया। अच्छा, इनके समर्थक हुआ करते थे, जैसे गांव में प्रधान होता है, प्रधान के सपोर्टर्स जो होते हैं, उसी तरह से इन, इसका समर्थक था टर्मन, स्टर्न और जॉनसन। ये तीन मनोवैज्ञानिक के नाम हैं। पहला था टर्मन, दूसरा था स्टर्न और तीसरा था जॉनसन। इन्होंने कहा, क्या कहा था? देखिए, इन्होंने कहा था कि बुद्धि अखंडात्मक होती है, जिसका खंडन नहीं किया जा सकता है वो अखंडात्मक होती है। जिस चीज का हम खंडन नहीं कर सकते, जिसके टुकड़े नहीं कर सकते, उसे अखंडात्मक हो कह सकते हैं। बुद्धि का कोई खंड नहीं कर सकता, इन्होंने ऐसा कहा था। अल्फ्रेड बिने ने कहा था कि बुद्धि अखंडात्मक होती है। हर व्यक्ति में प्रतिभात्मक क्षमता अपनी एक अलग से प्रतिभात्मक क्षमता होती है। हर एक व्यक्ति में प्रतिभा होती है, आपने ऐसा सुना होगा। तो ऐसा कहा किसने था? सबसे पहले प्रमाणिक रूप में अल्फ्रेड बिने ने, जो फ्रांस के थे, उन्होंने कहा था। एक और बात कही है इस सिद्धांत के अंतर्गत कि जो व्यक्ति एक क्षेत्र में निपुण होता है वह हर क्षेत्र में निपुण होता है। एग्जाम्पल के तौर पर आप मान लो आप किसी व्यक्ति का गणित अगर अच्छा है तो वो मनोविज्ञान भी पढ़ सकता है, मनोविज्ञान में भी अच्छा हो सकता है, ऐसा इन लोगों ने कहा था। इन्होंने कहा कि जो व्यक्ति एक क्षेत्र में निपुण होता है वो हर क्षेत्र में निपुण हो सकता है, निपुण हो सकता, यहाँ जगह नहीं है इसलिए नहीं कहा, लिखा है। जो एक क्षेत्र में निपुण होता है वो हर क्षेत्र में निपुण होता है। अच्छा, इसका आप सीधे सीधे आप नोट्स बनाइए, मेरे साथ साथ नोट्स बनाइए, जिससे कि आपको एग्जाम के टाइम में दिक्कत ना हो। देखिए, इन्होंने एक और चीज कही थी, बुद्धि को एक छत्र राज्य माना है। इन्होंने अल्फ्रेड बिने ने बुद्धि को एक छत्र राज्य यानी निरंकुशवादी, निरंकुशवादी धारणा, यानी जो भी है वो बुद्धि है, इसे निरंकुशवादी सिद्धांत भी कहा जाता है, जिसके कारण जॉनसन नामक वैज्ञानिक ने, जॉनसन नामक वैज्ञानिक ये थे, इन्होंने इसको अमान्य घोषित कर दिया, यानी इसकी सभी बातों को नहीं माना, इसे जॉनसन ने अमान्य कर दिया। अच्छा, एक नेक्स्ट बनता है द्विकारक सिद्धांत, जिसमें दो फैक्टर होंगे। द्विकारक से मतलब दो, आपको सीधे सीधे समझना है कि द्विकारक सिद्धांत का मतलब बात हो रही है तो इसमें दो फैक्टर होंगे ही होंगे। तो देखिए, स्पीयरमैन ने 1904 ईस्वी में इस सिद्धांत को दिया था, द्विकारक सिद्धांत को स्पीयरमैन ने 1904 ईस्वी में दे दिया। इसमें दो फैक्टर बताए इसने, जी फैक्टर और एस फैक्टर। जी फैक्टर यानी सामान्य फैक्टर, जिसे हम मानसिक ऊर्जा कहते हैं। मानसिक ऊर्जा का मतलब है दिमाग की ऊर्जा से है। सभी में जन्मजात अधिगम प्रशिक्षण से बदला नहीं जा सकता है। ये मानसिक ऊर्जा जो होती है सभी में जन्मजात होती है, इसे अधिगम और प्रशिक्षण के माध्यम से बदला नहीं जा सकता है, यानी नॉट चेंजेबल डिवाइस। ओके, कि इसे चेंज नहीं कर सकते हैं जी फैक्टर को। व्यक्ति में दो नाम, दो फैक्टर होते हैं, व्यक्ति की बुद्धि दो फैक्टर पर कार्य करती है, जी फैक्टर और एस फैक्टर। एस फैक्टर जिसे हम विशिष्ट मानते हैं, विशिष्ट फैक्टर मानते हैं, इसको हम अर्जित बोलते हैं, जो जिसे, जिसका हम अर्जन कर सकें। अर्जित का मतलब है जिसका हम सृजन कर सकें या अर्जन कर सकें, जिसे हम अपने हिसाब से कर सकें। जी, ये हर क्षेत्र में, क्षेत्र विशेष में सफलता व असफलता के लिए जिम्मेदार होता है अर्जित फैक्टर। यानी अर्जित फैक्टर कौन सा है? सीधा सा उदाहरण है कि आपको बुद्धि चैप्टर नहीं आता तो आप स्मार्ट स्टडी पॉइंट पर देखकर इसे आप मान लीजिए आपको अच्छे से आ गया, तो ये क्या किया आपने? अर्जन किया, इसे ही हम अर्जित कहेंगे। मान लीजिए आपको एक सिंपल है, सिंपल सा उदाहरण दूं मैं कि जैसे आप किसी को हल चलाना नहीं आता, मुझे भी नहीं आता, अगर मैं चाहूं तो हल आ, किसी बुजुर्ग व्यक्ति से सीख भी सकता हूं, तो ये मेरा क्या हो गया? अर्जन हो गया। मॉडर्न वे में आपको स्कूटी बाइक नहीं चलानी आती है तो आप बाइक चलाना सीख सकते हैं, इसी को ही हम कहेंगे अर्जित फैक्टर। समझ में आया? अच्छा, एक एक कारक सिद्धांत हमें हमको किसने दिया था? अल्फ्रेड बिने ने दिया था। द्विकारक सिद्धांत किसने दिया है? स्पीयरमैन ने दिया है। त्रिकारक सिद्धांत भी स्पीयरमैन ने दिया है। एक कारक सिद्धांत, द्विकारक सिद्धांत, त्रिकारक सिद्धांत हमें किसने दिया है? स्पीयरमैन ने। एक कारक सिद्धांत अल्फ्रेड बिने ने दिया, द्विकारक और त्रिकारक दोनों सिद्धांत हमें स्पीयरमैन ने दिए हैं। स्पीयरमैन ने इसको <clears throat> कहा कि जी फैक्टर भी होता है, एस फैक्टर भी होता है, इसको दोनों माने इसने। किसने? स्पीयरमैन ने। इस सिद्धांत में, त्रिकारक सिद्धांत में स्पीयरमैन ने दोनों फैक्टर माने हैं, जी भी होता है, एस फैक्टर भी होता है। इसे हम सामूहिक तत्व यानी ग्रुप फैक्टर भी कह सकते हैं। इसमें क्या होता है, मान लीजिए आपका जी यानी सामान्य फैक्टर, आप में बुद्धि है, मानसिक ऊर्जा है, यानी सभी में जन्मजात होती है, पहले से आई है, तो आपको बाइक चलाना आ गया, बाइक चलाना आ गया आपको, तो बाइक चलाना अर्जित है यानी एस फैक्टर है। और जन्मजात क्या है? आपको जन्म से चीजों को हिलाना डुलाना आता है, यानी बैलेंस करना आता है, ये जन्मजात ऊर्जा है हमारी। किसी किसी व्यक्ति में बहुत जल्दी सीखने की प्रतिभा होती है, उसी को हम जन्मजात कहते हैं, यानी ये तो जन्म से सीख के आया है। उसी उसी चीज को स्पीयरमैन ने बढ़ा के कहा कि ये सामूहिक तत्व यानी ग्रुप फैक्टर है। नेक्स्ट सिद्धांत आपका होगा बहुकारक सिद्धांत। बहुकारक सिद्धांत जिसने जो दिया है आपका थार्नडाइक ने, सन 1912 ईस्वी में दिया था थार्नडाइक ने। और बहुबुद्धि का सिद्धांत गिलफोर्ड ने दिया था, जो कि आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ाया जाएगा। अभी आज के लिए इतना ही काफी है, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, फिर आप कहते हो कि वीडियो लंबी हो, लंबा हो गया सर, इसीलिए आपको इतना ही कराते हैं। इसके बाद आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी जिसकी, जिसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चंस किए जाएंगे, सौ हंड्रेड क्वेश्चंस के करीब मैं सॉल्व कराऊंगा आपको।
मनोविज्ञान के, जिसमें आपको पहले जितने भी टॉपिक मैंने करा दिए हैं, बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था, इन तीनों टॉपिक्स को आप अच्छे से देखें और इसके ही बेसिस पर और बुद्धि के बेसिस पर, बुद्धि जो टॉपिक है, इन चारों टॉपिक्स का एक टेस्ट होगा, टेस्ट की तरह होगा, जिसे मैं आपको सॉल्व कराऊंगा। ओके, आप हमें टेलीग्राम चैनल पर स्मार्ट स्टडी पॉइंट के नाम से भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको टेस्ट सीरीज और बाकी अदर मटेरियल आपका मिलता रहेगा। वीडियोस का नोटिफिकेशन भी उसी में मिलता रहेगा। फेसबुक पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। और बाकी मैं तो हूँ ही। आप चैनल को अगर आपको अच्छा लगता हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको नई नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, thank you.